प्राया हम देखते हैं कि हम लाइफ में अगर सफल होते हैं तो इसकी क्रेड़िट कहीं नहीं हम अपने आपको देते हैं कि हमने मेहनत किया, संगर्स किया, यह हमारा सफना था, दिन रात एक किया और वहीं अगर हम उसफ़ल हो जाते हैं तो हम इसके लिए दस भाना ढूरते हैं ऐसा हुआ ऐसा हुआ दस एक्सक्यूज खोजते हैं लेकिन आप देखेंगे कि आपकी जो गलती है वा सिर्फ आपकी गलती है तुम्हारी असफलता भी सिर्फ तुम्हारी है किसी को इसका दोस मत दो कि अपनी इस गलती से सीखो और आगे बढ़ो अगर आप अपनी गलती के लिए स्वैन को दोसी मानेंगे अपनी कम्यों के लिए अपनी असफलता के लिए स्वैन को दोसी मानेंगे तभी आप अपनी गल्तियों से सीख ले सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं रतन टाटा के सफलता के पीछे भी यहीं महत्पुन कारण था जो देश का सबसे बारा एक द्योगपती व्यक्ति इसी सुत्र पर इसी फर्मुले प्रकाम कारण।